तो दोस्तों Indian Air Force के multi role fighter aircraft tender मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के ऊपर जब भी चर्चा होता है तो उनमें ज़्यादातर दो एयरक्राफ्टों के दावेदारी के ऊपर ही अधिक चर्चा होता है, जिनमें से एक है अमेरिका के एफ़ फिफ्टीन ई और दूसरा है फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के तरफ़ से निर्माण किया हुआ राफेल एयरक्राफ्ट। हालाँकि इस टेंडर में Indian Air Force के सामने टोटल आठ एयरक्राफ्टों का अब तक ऑफ़र रखा जा चुका है, जिनमें रशिया की तरफ़ से भी दो एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है, जिसमें एक है Mikoyan MiG 35 और दूसरा है सुखोई एस थर्टी और दोस्तों, बात यह है कि अगर अमेरिकी और फ्रेंच एयरक्राफ्टों का संभावनाएँ इस टेंडर में इतना अधिक है तो इस टेंडर में रशिया की तरफ़ से ऑफ़र किया गया एयरक्राफ्ट Mikoyan MiG 35 का संभावनाएँ कितने पोजीशन में है? दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि फ़िलहाल जो रशिया की तरफ़ से सुखोई 35 एयरक्राफ्टों का पेशकश किया गया है, उसे लेके अब तक क्या बड़ा खुलासा हुआ है और इन एयरक्राफ्टों के चुने जाने का संभावनाएँ कितना अधिक है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, रशिया के तरफ़ से अपने Mikoyan MiG 35 एयरक्राफ्टों का पहला ऑफ़र भारत को तो पिछले बार के टेंडर मतलब 126 एयरक्राफ्ट के टेंडर जिसे कि mmrca कहा जाता है, उसमें ही किया गया था। और दोस्तों, इस बार के जो MiG-35 एयरक्राफ्टों का ऑफ़र है, असल में ये पहले ऑफ़र का ही कंटिन्यूशन है। दोस्तों, पहली बार जब साल 2007 में Indian Air Force के तरफ़ से एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर टेंडर जारी किया गया था, तब Indian Air Force के सामने टोटल छह एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया था। और दोस्तों, इस ऑफ़र में Mikoyan MiG 35 एक प्रमुख एयरक्राफ्ट था। हालाँकि टेंडर आगे बढ़ने के साथ साथ एयरक्राफ्टों के खामियों के बारे में भी एक एक करके खुलासा होने लगा और फिर ये एयरक्राफ्ट भी अन्य एयरक्राफ्टों के साथ टेंडर से बाहर हो गया। दोस्तों, इस टेंडर में विनर था डैसॉल्ट एविएशन के राफेल, पर विनर होने के बावजूद राफेल के द्वारा टेंडर हासिल करना संभव नहीं हो पाया क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया के तरफ़ से टेंडर को रद्द करते हुए केवल मात्र छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदा गया था और इसके बाद ही ये नया एम आर एफ एयरक्राफ्टों के टेंडर जारी हुआ। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि पिछले बार रशिया के तरफ़ से जो Mikoyan MiG 35 एयरक्राफ्टों को ऑफ़र किया गया था, उससे इस बार किया गया एयरक्राफ्टों में काफ़ी बदलाव हो चुका है। एयरक्राफ्टों में काफ़ी सारे नए चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया गया है और साथ ही साथ एयरक्राफ्ट पहले के मुकाबले में काफ़ी अधिक ताकतवर भी बना। दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि रशिया के तरफ़ से MiG-35 एयरक्राफ्टों को पहली बार फुल डेवलप्ड वर्जन के रूप में दुनिया के सामने साल 2007 में बैंगलोर में आयोजित एरो इंडिया शो के दरमियान ही लाया गया था। हालाँकि रशिया की तरफ़ से एरो इंडिया शो के साथ इन एयरक्राफ्टों को दुनिया के सामने लाने का केवल मात्र मकसद भारत को लुभाना था। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि MiG-35 एयरक्राफ्टों में काफ़ी हद तक MiG-29 एयरक्राफ्टों के सिमिलरिटीज है और भारत के द्वारा भी बड़े मात्रा में MiG-29 एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल के कारण रशिया एक्सपेक्ट कर रहा था कि Indian Air Force के बेड़े में मिनिमम इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रेनिंग की आवश्यकता के साथ शायद Indian Air Force की तरफ़ से इन्हीं एयरक्राफ्टों को चुना जाए। रशिया के द्वारा अपने एयरक्राफ्टों के साथ साथ भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र जैसे ऑफ़र भी किया गया था और इसके साथ साथ इसमें नया advance Zhuk active electronical scan array radar को भी इस्तेमाल करने का वादा किया गया था। दूसरी तरफ़ दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि रशिया के एयरक्राफ्टों को ही, इवन मिलिट्री हार्डवेयर को ही भारत के द्वारा सबसे अधिक मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है और जब परमाणु परीक्षण के बाद भारत के ऊपर सैंक्शन लगा था, तब भी भारत के द्वारा रशिया के ऊपर ही भरोसा करते हुए एयरक्राफ्टों को हासिल किया गया था। उस दरमियान भारत ने बड़े मात्रा में रशिया से सुखोई 35 एयरक्राफ्टों को खरीदा था और इस कारण रशिया एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये डील उसके ही पड़ले में जाएगा। पर इस बार टेक्नोलॉजी के ऊपर भारत की तरफ़ से अधिक महत्व दिया गया, ना कि दोस्ती के ऊपर। दूसरी तरफ़ दोस्तों, अगर भारत के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को तब खरीदा जाता है या अब खरीदा जाता है तो एक तरीके से भारत के जो रशिया के ऊपर डिपेंडेंसी है, वो बढ़ जाएगा। हालाँकि ऐसे डिपेंडेंसी को अपने कंट्रोल में ही रखने के लिए भारत के द्वारा टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र जैसे मुद्दों के साथ इस डील में आगे बढ़ने का इरादा बनाया गया है। हालाँकि दोस्तों mmrca टेंडर कैंसिल होने के बाद साल 2018 में Indian Air Force की तरफ़ से 114 नया फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर नया टेंडर जारी किया गया और इस टेंडर में भी Mikoyan कॉर्पोरेशन की तरफ़ से MiG-35 एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया। पर दोस्तों, ये संपूर्ण रूप से नया एयरक्राफ्ट है। रिपोर्ट के मुताबिक रशिया की तरफ़ से Indian Air Force के जो 126 एयरक्राफ्टों के टेंडर था, उसमें झटका मिलने के बाद इन एयरक्राफ्टों को मॉडिफाई करने का एक इरादा बनाया गया और इस इरादे के तहत पहले मॉडिफाइड एयरक्राफ्ट को 26 जनवरी 2017 में Mikoyan कॉर्पोरेशन के तरफ़ से रशियन गवर्नमेंट के सामने डेमोस्ट्रेट किया गया, जबकि इसके एक दिन के बाद एक्सपोर्ट कस्टमरों के लिए भी इसे पब्लिकली एक इवेंट में डेमोस्ट्रेट किया गया था। दोस्तों, इस डेमोस्ट्रेशन को Mikoyan MiG-35 एयरक्राफ्टों के एक नया जन्म या फिर कहे तो पुनर्जन्म के रूप में भी देखा जा सकता है, क्योंकि इस बार मिग कॉर्पोरेशन की तरफ़ से जिस एयरक्राफ्ट को सामने लाया गया था, वो संपूर्ण रूप से मॉडर्न वॉरफेयर की आवश्यकताओं को पूरा करने का क्षमता रखता है। रिपोर्ट के मुताबिक इसमें जो सिग्निफिकेंट अपग्रेड किया गया है, उनमें कंप्लीटली नया fly by wire control system को लगाया गया और कॉकपिट में कई तरीके के इंप्रूवमेंट किया गया। एवियोनिक्स को भी संपूर्ण रूप से बदलते हुए अपग्रेडेड एवियोनिक्स का इस्तेमाल किया गया और इसमें एक integrated precision guided targeting capability को भी जोड़ा गया, जो कि संपूर्ण रूप से हवा से ज़मीन में दागे जाने वाले मिसाइलों के लिए होगा। दोस्तों, MiG-35 एयरक्राफ्टों में रशिया के द्वारा एक non removable NPK SPP OLS के electro optical targeting and surveillance system pod को लगाया गया। इसे डायरेक्टली एयरक्राफ्टों के बटम राइट में बने हुए पॉड्स में लगाया गया है। दोस्तों, उसी साल मतलब साल 2017 के मार्च 2017 international aviation and space salon में रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री के तरफ़ से 24 MiG-35 एयरक्राफ्टों को स्टेट आर्मामेंट प्रोग्राम के अंतर्गत खरीदने का जानकारी दिया गया, जिनमें से छह एयरक्राफ्टों को रशिया के जो स्वेप्ट एक्रोबैटिक टीम है, उसमें MiG-29 एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। 22 अगस्त 2018 में पहली बार इंटरनेशनल मिलिट्री टेक्निकल फोरम मतलब आर्मी 2018 में एयरक्राफ्टों को खरीदने का एक समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ, जो केवल मात्र छह एयरक्राफ्टों का था, जबकि दूसरा समझौते के ऊपर कुछ दिन के बाद और एक हस्ताक्षर हुआ जो चौदह एयरक्राफ्टों को लेके था।
जून 2019 में रशियन एरोस्पेस फोर्स को पहला दो स्पेशली प्रोड्यूस MiG-35 एयरक्राफ्ट मिला, जो कि इसका पहला सर्विस वेरिएंट है। दोस्तों मार्च 2019 एग्जीबिशन के दरमियान भी एयरक्राफ्टों के एक मॉकअप फुल स्केल वर्जन को दुनिया के सामने रखा गया, जिससे रशिया की तरफ़ से जानकारी दिया गया कि इन एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट मार्केट के लिए भी तैयार किया गया है। और साथ ही साथ उस दरमियान ये भी जानकारी दिया गया कि एयरक्राफ्टों में और भी नए तब्दीली किया गया है और संपूर्ण रूप से एक नया वेरिएंट के एयरक्राफ्ट निर्माण किया गया है, जिनमें एयरफ्रेम के ज्योमेट्री में भी बदलाव है। साथ ही साथ अब इसमें एक upgraded Klimov R D thirty three M के इंजनों का इस्तेमाल होगा, जो कि thrust vectoring after burning capability के साथ लैस है। और टोटल इसका जो थ्रस्ट जनरेशन पावर है वो करीबन नौ टन के आसपास है। इसमें advance electro optical reconnaissance system, active array radar भी जोड़ा गया है, जो 30 टारगेटों को साइमल्टेनियसली ट्रैक करने का क्षमता रखता है। एडिशनली उस दरमियान ये भी जानकारी दिया गया है कि इन एयरक्राफ्टों के ये जो नया ज्योमेट्रिकल एयरफ्रेम में बदलाव आया है, उसकी वजह से अब एयरक्राफ्टों के जो रडार क्रॉस सेक्शन है वो पहले के मुकाबले में और घट गया है। मतलब रशिया का दावा ये है कि नए वेरिएंटों को काफ़ी हद तक स्टेल्थी बनाया गया है, हालाँकि ये संपूर्ण स्टेल्थ एयरक्राफ्ट नहीं है। दोस्तों एक्सपर्टों का मानना है कि रशिया की तरफ़ से साल 2017 से लेकर साल 2020 के दरमियान जितने भी प्रयास चलाया गया वो कुछ और नहीं बल्कि Indian Air Force को लुभाने के लिए और भारतीय 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर को हासिल करने के लिए ही था। दोस्तों रशिया की तरफ़ से एरो इंडिया 2019 में भी जानकारी दिया गया था कि अगर Indian Air Force इन एयरक्राफ्टों को खरीदता है तो ये इस टेंडर में भारत को ऑफ़र किया गया सभी एयरक्राफ्टों के मुकाबले में सस्ता भी होगा और काफ़ी किफायती प्राइस में Indian Air Force को अपने बेड़े को मॉडर्नाइज करने का एक मौका भी मिलेगा। रशिया एयरक्राफ्टों के साथ साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए भी तैयार है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे भारत के सामने जो दो सबसे बड़ा बाधा है वो है एक तो रशिया के ऊपर लगा हुआ प्रतिबंध, जबकि दूसरा रशिया के सर्विसेबिलिटी इशू। आप सब लोगों को पता ही होगा कि बड़े मात्रा में रशियन हथियार भारत इस्तेमाल तो करता है, लेकिन इन हथियारों के सर्विसेबिलिटी वेस्टर्न देशों के हथियारों के जैसा बेहतरीन नहीं है। मतलब अगर किसी वेस्टर्न प्लेटफॉर्म को भारत के द्वारा खरीदा जाता है तो सौ प्लेटफॉर्म में जितने एयरक्राफ्ट हर समय कॉम्बैट के लिए तैयार रहता है, रशिया के मामले में ये संख्या थोड़ा कम होता है। ऊपर से बीते कुछ सालों में रशिया की तरफ़ से स्पेयर पार्ट सप्लाई में भी कई बार डिले किया गया, जो एक तरीके से ऐसे अवेलेबिलिटी रेट को कई बार घटा भी दिया है। हालाँकि दोस्तों सबसे बड़ा बाधा यह है कि रशिया के ऊपर जो प्रतिबंध लगा है, क्या उसे दरकिनार करते हुए भारत रशिया से कोई नया डील करने के तरफ़ आगे बढ़ेगा। हालाँकि इस तरीके के प्रतिबंध भारत के डिफेंस डीलों के ऊपर असर नहीं डालता है और भारत अपने इंटरेस्ट के तहत ही एयरक्राफ्टों को खरीदने का डिसीज़न लेगा। मतलब इस टेंडर में अगर Mikoyan MiG-35 अन्य एयरक्राफ्टों के मुकाबले में बेहतर होता है और रशिया की तरफ़ से बेहतरीन ऑफ़र रखा जाता है तो ऑब्वियसली सैंक्शन को परवाह ना करते हुए भारत की तरफ़ से डील को आगे बढ़ाया जाएगा। पर दोस्तों no doubt Mikoyan MiG 35 एयरक्राफ्ट Indian Air Force के लिए एक बेहतरीन एयरक्राफ्ट बन सकता है और साथ ही साथ Indian Air Force के पास MiG-29 के एक्सपीरियंस और इंफ्रास्ट्रक्चर होने के कारण काफी कम इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रेनिंग के साथ इन एयरक्राफ्टों को फ्लाई करना संभव हो पाएगा और साथ ही साथ इंडिया के पास जो रशियन ओरिजिन हथियार है उसका भी इस्तेमाल इसमें हो सकेगा, जो कि एक तरीके से डील को किफायती बनाएगा। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ा बात यह है कि क्या इस टेंडर में शामिल अन्य एयरक्राफ्टों को ये चुनौती दे सकेगा। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि MiG-35 असल में एक मध्यम वजन के एयरक्राफ्ट है, जिस वजह से इसका सामना डायरेक्टली राफेल एयरक्राफ्टों के साथ होगा। जबकि दूसरी तरफ अगर एफ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्ट को देखा जाए, जो कि अमेरिकन प्लेटफॉर्म है, वो एक भारी वजन का एयरक्राफ्ट है और इसका सामना करने के लिए रशिया की तरफ से अपने सुखोई 35 एयरक्राफ्ट का ऑफर किया गया है। दोस्तों, दूसरी तरफ मेरा मानना यह है कि शायद ही भारत की तरफ से अमेरिकन प्लेटफॉर्म को इतना अधिक तरजीह दिया जाएगा, क्योंकि ना इस तरीके के प्लेटफॉर्म भारत अब तक कभी इस्तेमाल किया है और ना ही अमेरिका इतने बड़े डील के लिए भरोसा करने लायक है। ऊपर से अब तक टेंडर में राफेल को ही सबसे मजबूत दावेदार के रूप में देखा जा रहा है, जबकि पिछले बार राफेल के साथ टक्कर दे रहा था यूरोफाइटर टाइफून। पर इस बार मेरा मानना यह है कि राफेल एयरक्राफ्टों को अगर कोई टक्कर देगा तो ऑब्वियसली वो MiG-35 ही होगा, क्योंकि एफ फिफ्टीन ई एक्स एक हैवी वेट फाइटर है और अगर एफ फिफ्टीन ई एक्स जैसे बड़े वजन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए Indian Air Force इरादा बनाएगा तो ऑब्वियसली इसे चुनौती देगा सुखोई 35। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।